नमस्कार दोस्तों, मैं शुरू कर रहा हूँ Alif Laila कहानियों की एक सीरीज़। उम्मीद करता हूँ आप सभी को पसंद आएगी। Alif Laila की भूमिका के बारे में बात करें तो Alif Laila की कहानी अरब देश की एक प्रचलित लोक कथा है, जो पूरी दुनिया में सदियों से सुनी और पढ़ी जाती है। अरबी में इसका नाम है अल्फ लैला। उसका बिगड़े हुए नाम से हम लोग इसे भारत में जानते हैं, जो यहाँ पर आकर हो जाता है Alif Laila. अरबी में अल्फ का अर्थ होता है एक हज़ार और लैला का अर्थ होता है रातें। तो ये हुआ एक हज़ार रातें। यह हज़ार कहानियों का एक खूबसूरत गुलदस्ता है, जिसमें हर एक कहानी एक फूल की तरह है। इन कहानियों में प्यार, दुख, सुख, दर्द, धोखा, ईमानदारी, भावनाएं और बेवफाई जैसे भावों का एक अद्भुत संतुलन है, जिसने पाठकों और श्रोताओं को हमेशा लुभाया है। और दोस्तों, आपको एक बहुत महत्वपूर्ण बात बताना चाहूँगा। जब मैं इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ रहा था तो मुझे एक चीज़ पता चली कि अरबी साहित्य के एक बहुत बड़े इतिहास के लेखक हैं प्रोफेसर आर ए निकलसन। उनके अनुसार यूरोप वासियों में कुरान से भी अधिक ज़्यादा जिन अरबी साहित्य को पढ़ा गया है उसमें Alif Laila है। आइए शुरू करते हैं पहली कहानी से। पहली कहानी है किस्सा गधे, बैल और उनके मालिक का। एक बड़ा व्यापारी था जिसके गांव में बहुत से घर और कारखाने थे, जिनमें तरह तरह के पशु रहते थे। एक दिन वो अपने परिवार सहित कारखानों को देखने के लिए गांव आया। उसने अपनी पशुशाला भी देखी, जहां एक गधा और एक बैल बंधे हुए थे। उसने देखा कि वे दोनों आपस में वार्तालाप कर रहे हैं। वो व्यापारी पशु पक्षियों की बोली समझता था। वो चुपचाप खड़ा होकर दोनों की बातें सुनने लगा। बैल ने गधे से कहा, तू बड़ा ही भाग्यशाली है, सदैव सुखपूर्वक रहता है। मालिक हमेशा तेरा ख्याल रखता है, तेरी रोज मलाई दलाई होती है, खाने को दोनों समय जौ और पीने के लिए साफ पानी मिलता है। इतने आदर सत्कार के बाद भी तुझसे केवल ये काम लिया जाता है कि कभी भी काम पड़ने पर मालिक तेरी पीठ पर बैठकर कुछ दूर चला जाता है। तुझे दाने घास की भी कभी कमी नहीं होती। और तू जितना भाग्यवान है, मैं उतना ही अभागा हूँ। मैं सवेरा होते ही पीठ पर हल लाद कर जाता हूँ। वहाँ दिन भर मुझे हल में जोत कर चलाते हैं। हलवाहा मुझ पर बराबर चाबुक चलाता रहता है। उसकी चाबुक की मार से पीठ और जुए से मेरे कंधे छिल गए हैं। सुबह से शाम तक कठिन काम लेने के बाद भी ये लोग मेरे आगे सूखा और सड़ा हुआ भूसा डालते हैं, जो मुझसे खाया तक नहीं जाता। रात भर मैं भूखा प्यासा अपने गोबर और मूत्र में पड़ा रहता हूँ और तेरी सुख सुविधा पर ईर्ष्या किया करता हूँ। गधे ने यह सुनकर कहा, ए भाई, जो कुछ तू कहता है सब सच है। सचमुच तुझे बड़ा कष्ट भी होता होगा, किंतु जान पड़ता है तू इसी में प्रसन्न है। तू स्वयं ही सुख में रहना नहीं चाहता। तू यदि मेहनत करते करते मर जाए तो भी ये लोग तेरी दशा पर तरस नहीं खाएंगे। अतएव तू एक काम कर, फिर वे तुझसे इतनी मेहनत नहीं लिया करेंगे और तू सुख से रहेगा।
बैल ने पूछा कि ऐसा कौन सा उपाय हो सकता है? गधे ने कहा, तू अपने को रोगी दिखा, एक शाम का दाना भूसा ना खा और अपने स्थान पर चुपचाप लेट जा। बैल को ये सुझाव बहुत अच्छा लगा। उसने गधे की बात सुनकर कहा, मैं ऐसा ही करूंगा, तूने मुझे बड़ा अच्छा उपाय बताया है, भगवान तुझे प्रसन्न रखे। दूसरे दिन सुबह सुबह हलवाहा जब पशुशाला में ये सोचकर आया कि रोज की तरह बैल को खेत जोतने के लिए ले जाए, तो उसने देखा कि रात की लगाई सानी ज्यों की त्यों रखी है और बैल धरती पर पड़ा हाँफ रहा है। उसकी आंखें बंद हैं और उसका पेट फूला हुआ है। हलवाहे ने समझा कि बैल बीमार हो गया है और ये सोचकर उसे हल में ना जोता। उसने व्यापारी को बैल के बीमारी की सूचना दी। व्यापारी ये सुनकर जान गया कि बैल ने गधे की शिक्षा पर कार्य कर स्वयं को रोगी दिखाया है। अतः उसने हलवाई से कहा कि आज गधे को हल में जोत दो। इसलिए हलवाई ने गधे को हल में जोतकर उससे सारे दिन काम लिया। गधे को खेत जोतने का अभ्यास नहीं था। वो बहुत थक गया और उसके हाथ पांव ठंडे होने लगे। शारीरिक श्रम के अतिरिक्त उस पर सारे दिन बहुत मार पड़ी, इतनी कि संध्या को घर लौटते समय उसके पांव भी ठीक से नहीं पड़ रहे थे। इधर बैल दिन भर बड़े आराम से रहा। वो नांद की सारी सानी खा गया और गधे को दुआएं देता रहा। जब गधा गिरता पड़ता खेत से आया तो बैल ने कहा कि भाई, तुम्हारे उपदेश के कारण मुझे बड़ा सुख मिला। गधा थकान के कारण उत्तर ना दे सका और आकर अपने स्थान पर गिर पड़ा। ये मन ही मन अपने को धिक्कारने लगा कि अभागे, तूने बैल को आराम पहुंचाने के लिए अपनी सुख सुविधा का विनाश क्यों कर दिया। मंत्री ने इतनी कथा पर कहा, बेटी, तू इस समय बड़ी सुख सुविधा में रहती है, तो क्यों चाहती है कि गधे के समान स्वयं को कष्ट में डाले। शहरजाद अपने पिता की बात सुनकर बोली, इस कहानी से मैं अपनी जिद नहीं छोड़ती। जब तक आप बादशाह से मेरा विवाह नहीं करेंगे, मैं इसी तरह आपके पीछे पड़ी रहूंगी। मंत्री बोला, अगर तू जिद पर अड़ी रही तो मैं तुझे वैसा ही दंड दूंगा जो उस कहानी में व्यापारी ने अपनी स्त्री को दिया था। शहजाद ने पूछा, व्यापारी ने स्त्री को क्यों दंड दिया और गधे और बैल का क्या हुआ? मंत्री ने कहा, दूसरे दिन व्यापारी रात को भोजन के पश्चात अपनी पत्नी के साथ पशुशाला में जा बैठा और पशुओं की बातें सुनने लगा। गधे ने बैल से पूछा, सुबह सुबह हलवाहा तुम्हारे लिए दाना घास लाएगा तो तुम क्या करोगे? जैसे तुमने कहा है वैसा ही करूंगा, बैल ने जवाब दिया। गधे ने कहा, नहीं, ऐसा ना करना, वरना जान से जाओगे। शाम को लौटते समय मैंने सुना कि आज हमारा स्वामी अपने रसोइये से कह रहा था कि कल कसाई और चमार को बुला लाना और बैल जो कि बीमार हो गया है उसका मांस और खाल बेच डालना। मैंने जो सुना था वो मित्रता के नाते तुझे बता दिया। अब तेरी इसी में भलाई है कि सुबह जब तेरे आगे चारा डाला जाए तो तू उसे जल्दी से उठकर खा लेना और स्वस्थ बन जाना। फिर हमारा स्वामी तुझे स्वस्थ देखकर तुझे मारने का इरादा छोड़ देगा। ये बात सुनकर बैल बहुत डर गया और बोला, भाई, ईश्वर तुझे सदा सुखी रखे, तेरे कारण मेरे प्राण बच गए। अब मैं वही करूंगा जैसा तूने कहा है।
व्यापारी ये बात सुनकर ठहाका लगाकर हंसने लगा। उसकी स्त्री को इस बात से बड़ा आश्चर्य हुआ। वो पूछने लगी, बिना किसी कारण के क्यों हंस पड़े? व्यापारी ने कहा कि ये बात बताने की नहीं है। मैं सिर्फ़ ये कह सकता हूँ कि मैं बैल और गधे की बातें सुनकर हंस रहा हूँ। उसकी स्त्री ने कहा, मुझे भी वो विद्या सिखाओ जिससे पशुओं की बोली समझ लेते हैं। व्यापारी ने इससे इनकार कर दिया। स्त्री बोली, आखिर तुम मुझे ये क्यों नहीं सिखाते? व्यापारी बोला, अगर मैंने तुझे ये विद्या सिखाई तो मैं जीवित नहीं रहूँगा। स्त्री ने जवाब दिया, तुम मुझे धोखा दे रहे हो। क्या वो आदमी जिसने तुम्हें ये विद्या सिखाया था, सिखाने के बाद मर गया? तुम कैसे मर जाओगे? तुम झूठ बोलते हो। कुछ भी हो, मैं तुमसे ये विद्या सीख कर ही रहूँगी। अगर तुम मुझे नहीं सिखाओगे तो मैं अपने प्राण तज दूँगी। ये कहकर वो स्त्री घर में आ गई। अपनी कोठरी का दरवाज़ा बंद करके रात भर चिल्लाती और गाली गलौज करती रही। व्यापारी रात को तो सो गया, लेकिन दूसरे दिन भी वही हाल देखा तो स्त्री को समझाने लगा कि तू बेकार जिद कर रही है। ये विद्या तेरे सीखने योग्य नहीं है। स्त्री ने कहा कि जब तक मुझे तुम ये भेद नहीं बताओगे, मैं खाना पीना छोड़े रहूँगी और इसी प्रकार चिल्लाती भी रहूँगी। व्यापारी ने कहा कि अगर मैं तेरी मूर्खता की बात मान लूँ तो मैं अपनी जान से हाथ धो बैठूँगा। स्त्री ने कहा, मेरी बला से तुम जियो या मरो, लेकिन मैं तुमसे ये सीख कर ही रहूँगी कि पशुओं की बोली को कैसे समझा जाता है। व्यापारी ने जब देखा कि ये महामूर्ख अपना हट छोड़ ही नहीं रही है तो उसने अपने और ससुराल के रिश्तेदारों को बुलाया कि वो स्त्री को अनुचित हट करने से रोके और उसको समझाएँ। उन लोगों ने भी इस मूर्ख को हर प्रकार से समझाया, लेकिन वो अपनी जिद से ना हटी। उसे इस बात की बिल्कुल चिंता ना थी कि उसका पति मर जाएगा। छोटे बच्चे माँ की ये दशा देखकर हाहाकार करने लगे। व्यापारी की समझ में ही नहीं आ रहा था कि वो स्त्री को कैसे समझाए कि इस विद्या को सीखने का हट ठीक नहीं है। वो बहुत अजीब दुविधा में था। अगर मैं बताता हूँ तो मेरी जान जाती है और नहीं बताता तो स्त्री रो रो कर वैसे भी मर जाएगी। इसी उधेड़बुन में वो अपने घर के बाहर जा बैठा। उसने देखा कि उसका कुत्ता उसके मुर्गी को मुर्गियों से भोग करते देख गुर्राने लगा। तुझे लज्जा नहीं आती? आज की जैसे दुखदाई दिन भी तू ये काम कर रहा है? मुर्गी ने कहा, आज ऐसी क्या बात हो गई कि मैं आनंद ना करूँ? कुत्ता बोला, आज हमारा स्वामी अति चिंताकुल है। उसकी स्त्री की मती मारी गई है और वो उससे ऐसे भेद को पूछ रही है जिसे बताने से वो तुरंत ही मर जाएगा। नहीं बताएगा तो स्त्री रो रो कर मर जाएगी। इसी से सारे लोग दुखी हैं और तेरे अतिरिक्त कोई भी ऐसा नहीं है जो स्त्री संभोग की बात को सोचे भी। मुर्गा बोला, हमारा स्वामी मूर्ख है, जो एक स्त्री का पति है और वो उसके अधीन नहीं है। मेरी तो पचास मुर्गियाँ हैं और सब मेरे अधीन है। अगर हमारा स्वामी एक काम करे तो उसका दुख अभी दूर हो जाएगा। कुत्ते ने पूछा कि स्वामी ऐसा क्या करे कि उसकी मूर्ख पत्नी की समझ वापस आ जाए। मुर्गे ने कहा।
हमारे स्वामी को चाहिए कि एक मजबूत डंडा लेकर उस कोठरी में जाए जहां उसकी स्त्री चीख चिल्ला रही है। दरवाज़ा अंदर से बंद कर ले और स्त्री की जमकर पिटाई करे। कुछ देर में स्त्री अपना हट छोड़ ही देगी। मुर्गे की बात सुनकर व्यापारी ने उठकर एक मोटा डंडा लिया और उस कोठरी में गया जहां उसकी पत्नी चीख चिल्ला रही थी। दरवाज़ा अंदर से बंद करके व्यापारी ने स्त्री पर डंडे बरसाने शुरू कर दिए। कुछ देर चीख पुकार बढ़ाने पर भी जब स्त्री ने देखा कि डंडे पड़ते ही जा रहे हैं तो वो घबरा उठी। वो पति के पैरों में गिरकर कहने लगी कि अब हाथ रोक ले, अब मैं कभी भी ऐसी जिद नहीं करूंगी। इस पर व्यापारी ने हाथ रोक लिया। ये कहानी सुनाकर मंत्री ने शहरजाद से कहा कि अगर तुमने अपना हट ना छोड़ा तो मैं तुम्हें ऐसे ही दंड दूंगा जैसा व्यापारी ने अपनी स्त्री को दिया था। शहजाद ने इस पर कहा, आपकी बातें अपनी जगह ठीक है, किंतु मैं किसी भी प्रकार अपना मंतव्य बदलना नहीं चाहती। अपनी इच्छा का औचित्य सिद्ध करने के लिए मुझे भी कोई ऐतिहासिक घटनाएं और कथाएं मालूम है, लेकिन उन्हें कहना बेकार है। यदि आप मेरी कामना पूरी ना करेंगे तो मैं आपसे पूछे बगैर स्वयं ही बादशाह की सेवा में पहुंच जाऊंगी। अब मंत्री विवश हो गया। उसे शहजाद की बात माननी पड़ी। वो बादशाह के पास पहुंचा और अत्यंत शोक संतप्त स्वर में निवेदन करने लगा, मेरी पुत्री आपके साथ विवाह सूत्र में बंधना चाहती है महाराज। बादशाह को इस बात पर बड़ा आश्चर्य हुआ। उसने कहा, तुम सब कुछ जानते हो, फिर भी तुमने अपनी पुत्री के लिए ऐसा भयानक निर्णय क्यों लिया? इस पर मंत्री ने कहा, लड़की ने खुद ही मुझ पर इस बात के लिए जोर दिया। उसकी खुशी इस बात में है कि वो एक रात के लिए ही आपकी दुल्हन बने और सुबह मृत्यु के मुख में चली जाए। बादशाह का आश्चर्य इस बात से और बढ़ा। वो बोला, तुम इस धोखे में ना रहना कि तुम्हारा ख्याल करके मैं अपनी प्रतिज्ञा छोड़ दूंगा। सवेरा होते ही मैं तुम्हारे ही हाथों तुम्हारी बेटी को सौंपूंगा कि उसका वध करवाओ। ये भी याद रखना कि यदि तुमने संतान प्रेम के कारण उसके वध में विलंब किया तो मैं उसके वध के साथ साथ तुम्हारे वध की भी आज्ञा दूंगा। मंत्री ने निवेदन किया, मैं आपका चरण सेवक हूँ। ये सही है कि वो मेरी बेटी है और उसकी मृत्यु से मुझे बहुत ही दुख होगा, लेकिन मैं आपकी आज्ञा का पालन करूंगा। बादशाह ने मंत्री की बात सुनकर कहा, ये बात है तो इस कार्य में विलंब क्यों किया जाए? तुम आज ही रात अपनी बेटी को लाकर उसका विवाह मुझसे करा दो। मंत्री बादशाह से विदा लेकर अपने घर आया और शहजाद को सारी बात बताई। शहजाद ये सुनकर बहुत प्रसन्न हुई और अपने शोकाकुल पिता के प्रति कृतज्ञता प्रकट करके कहने लगी, आप मेरा विवाह करके कोई पश्चाताप ना करें। भगवान चाहेगा तो इस मंगल कार्य से आप जीवन पर्यंत हर्षित रहेंगे। फिर शहजाद ने अपनी छोटी बहन दुनियाजाद को एकांत में ले जाकर उससे कहा, मैं तुमसे एक बात में सहायता चाहती हूँ। आशा है तुम इससे इनकार ना करोगी। मुझे बादशाह से ब्याहने के लिए ले जाएंगे। तुम इस बात से शोक विलह न होना, बल्कि मैं जैसा कहूँ वैसा करना। मैं तुम्हें विवाह की रात पास में सुलाऊंगी और बादशाह से कहूंगी कि तुम्हें मेरे पास आने दे, ताकि मैं मरने के पहले तुम्हें धैर्य बना सकूं। मैं कहानी कहने लगूंगी। मुझे विश्वास है कि उस उपाय से मेरी जान बच जाएगी।
दुनियाजाद ने कहा, तुम जैसे कहती हो मैं वैसा ही करूंगी। शाम को मंत्री शहरजाद को लेकर राजमहल में गया। उसने धर्मानुसार पुत्री का विवाह बादशाह के साथ करवाया और पुत्री को महल में छोड़कर घर आ गया। एकांत में बादशाह ने शहरजाद से कहा, अपने मुंह का नकाब हटाओ। नकाब उठने पर उसके अप्रितम सौंदर्य से बादशाह स्तंभित रह गया, लेकिन उसकी आंखों में आंसू देखकर पूछने लगा कि तू रो क्यों रही है? इस पर शहरजाद बोली, मेरी एक छोटी बहन है जो मुझे बहुत प्यार करती है और मैं भी उससे बहुत प्यार करती हूँ। मैं चाहती हूँ कि आज वो भी यहाँ रहे। सूर्योदय होने पर हम दोनों बहनें अंतिम बार गले मिल लें। यदि आप अनुमति दें तो वो भी पास के कमरे में सो रहे। बादशाह ने कहा, क्या अर्ज है, उसे बुलवा लो और पास के कमरे में क्यों, इसी कमरे में दूसरी तरफ सुला लो। चुनांचे दुनियाजाद को महल में बुला लिया गया। शहरियार शहरजाद के साथ ऊंचे शाही पलंग पर सोया और दुनियाजाद पास ही दूसरे छोटे पलंग पर लेट गई। जब एक घड़ी रात रह गई तो दुनियाजाद ने शहरजाद को जगाया और बोली, बहन, मैं तुम्हारी जीवन की चिंता से रात भर सो न सकी। मेरा चित्त बड़ा व्याकुल है। तुम्हें बहुत नींद ना आ रही हो तो कोई अच्छी सी कहानी इस समय तुम्हें याद हो तो सुना दो, ताकि मेरा जी बहले। शहरजाद ने बादशाह से कहा कि यदि आपकी अनुमति हो तो मैं जीवन के अंतिम क्षणों में अपनी प्रिय बहन की इच्छा पूरी कर लूं। जिसके बाद बादशाह ने बिना सोचे समझे उसे अनुमति दे दी। आप सुन रहे थे Alif Laila की पहली कहानी, क़िस्सा गधे, बैल और उनके मालिक का। यदि आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल पर और भी कहानियाँ सुन सकते हैं। जल्दी मिलेंगे एक और कहानी के साथ। धन्यवाद।